तो मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उसकाम में लगा हूं अब दोजन हो गया अब आखरी चीज़ बताता हूं डाइबेटीज के लिए और शदी क्या है करें अगर दाइबेटीज की सबसे अच्छी ऑषदी में बात करूं तो आपकी घर में भाजार से लाने की जरूरET में सब्सक्राइब करें एक पर सूची बनाई थी एक सो आठ और उशदियां है स्वेंपाग में हमको माहिती नहीं माहिती क्यों नहीं यह कोई बताता नहीं इस्कूल कॉलेज में फालतू बाते बहुत बताते हैं काम की कुछ नहीं बताते हैं मैं पूरी जिंदगी इस्कूल और कॉलेज में पढ़ता रहा किसी ने मुझे नहीं बताया कि स्वेंपाग घर में डायविटीज के और भी क्या है और फालतू बहुत बताया मुझे एक्स 2xy plus y2 क्या करूँ एसका? मुझे आज तक महीती X-Y whole e-square X-Y whole e-square X-Y whole ā, Q X-Y whole i2 ऐसी-ऐसी कच्रा चीज बुझे पढ़ई जिन्दिकी मैं कभी काम गाई और जो काम की चीज है कि diabetes कौन सी ओnhषदी से ठीक होता गो किजी ने बीदाए का यह बहुत बाद में देरी पर आशन दिया डाइबिटीज की सबसे अच्छी और शदी अपने स्वएंपा घर में है मैथी का दाना आप इसको किसी को भी बता सकते जिसको भी शुगर की बीमारी है डाइबिटीज की बीमारी है उसको आप बोलिये मैथी का दाना खाना अब कैसे खाना खाने का तरीका है बहुत जरूरी वही बहुत महत्तुका है वैसे तो मैथी का दाना है पाउडर बना के आप ले सकते हैं यह तरीका अच्छा नहीं है डाइबिटीज की सबसे अच्छा तरीका है मैथी के दाने को रात में पानी में डालना एक चम्मच महती दाना, एक गिलास पानी में रात को डालना रात्री परियंत उस पानी को रखना सुबह सुबह सोकर जब उठें तो वो दाने का पानी पहले पीना पीछे से वो दाने को चवा चवा के खाना ये तरीका है एक चम्मच महती दाना, एक गिलास पानी में रात को दालना, सकाडी वो पानी को पीना, पीछे से दाने को चबा की खाना, ये तरीका है, अगर किसी ने भी तीन महीं में ये कर लिया, उसकी डाइबिटीस समाप हो जाएगे, बिना इंसुलिन के, बिना एक पैसे के खर्च के, महती का दाना, बहुत सस्ता मिलता है, हर घर में है, जादा खर्चा नहीं लगता, महती के लाने का कोई side effect नहीं है, और महती के लाने की expiry date की नहीं है, सब्जी करें तो अच्छी है लेकिन पूरा लाब नहीं मिलेगा अगर आप सब्जी खाए मैथी के दाने की तो 6-7 महीने खाने पड़ेगी तब जाके डाइबटीज ठीक होगी लेकिन दाना पानी में डालके अगर 3 महीने ही खा लिया तो आप ठीक हो जाएं तो आपको जैसा लगे वैसा कर लिए आप मैथी दाने को पाउडर बनाके पानी में मिला के वे पी सकते हैं लेकिन ऐसा 5-6 महीने करना पढ़ेगा तब असर आएगा दाने को सीधे पारी में डालके चबाके खाएंगे असर 3 महीने महीने ही आजएगी अब जो आपको पसंद हो आपकर लिए मैथी के लाडू जरूर खाये जरूर खाये मैथी के लाडू बनाईए गाय के तूप में और गुड़ में गुड़ गाय का तूप और मैथी के लाडू बनाईए भर्पूर खाये सर्दियां आ जाएं तो रोज खाई तीन महीने सर्दी चलती है कभी-कभी चार महीने भी चलती है तो सर्दी के दिल रोज एक मैथी का लाड़ू जरूर खाई